आज इस वीडियो लेक्चर में हम पढ़ेंगे STEREOCHEMISTRY का लेक्चर नंबर टू। लेक्चर नंबर वन में हमने पढ़ा था definition of isomers which is known as isomerides, यानी समावयव की परिभाषा तथा उसका वर्गीकरण। Isomers are divided into two parts, structural and stereoisomerism, यानी संरचनात्मक त्रिविम समन्वयता में विभाजित किया था। Stereo structural isomerism also divided into chain, position, functional group, metamerism and tautomerism, जिसमें हमने चेन और पोजीशन यानी श्रृंखला स्थिति समन्वयता को लेक्चर नंबर वन में पढ़ा। आज हम उसके आगे पढ़ेंगे फंक्शनल आइसोमेरिज्म यानी क्रियात्मक समूह समन्वयता। इसके अंतर्गत आने वाले समावयवों में क्रियात्मक समूह ही भिन्न भिन्न होता है, अतः उनके भौतिक व रासायनिक दोनों प्रकार के गुण सर्वथा भिन्न होते हैं। Means those compound which having different functional groups are known as functional isomerism, यानी अंतर्गत आने वाले समय में क्रियात्मक समूह भिन्न भिन्न होते हैं, उनके तथा भौतिक व रासायनिक दोनों प्रकार के गुण सर्वथा भिन्न होते हैं। जैसे उदाहरण के स्वरूप अल्कोहल व ईथर, इसका अणुसूत्र या मॉलिक्यूलर फार्मूला लें तो सी टू एच सिक्स ओ है। इसका फर्स्ट देखें तो इथेनॉल यानी C H three C H two O H यानी सी टू एच सिक्स ओ, और दूसरा है डाईमिथाइल ईथर यानी C H three O C H three, इसी का देखें सी टू एच सिक्स ओ यानी अणुसूत्र सी टू एच सिक्स ओ है, पहला अल्कोहल है और दूसरा कौन सा है, ईथर है। Second aldehyde and ketone, the molecular formula अणुसूत्र सी थ्री एच सिक्स ओ, पहला C H three C H two C H O which is known as propanaldehyde, and the third second one is C H three C O C H three which is known as acetone, यानी एल्डिहाइड व कीटोन क्रियात्मक समूह यानी फंक्शनल आइसोमेरिज्म शो करते हैं। Third one is aldehyde, ketone व alkanol, C H three C H C three H six O propanol का भी होता है, यानी C H two double bond C H C H two O H, ये भी उसी प्रकार समन्वयता प्रदर्शित करेगा। Next one is acid and ester, अणुसूत्र C three H six O two, first one C H three C H two C O H which is known as propionic acid, and the second one is C H three C O C H three which is known as methyl acetate, यानी एक अम्ल और दूसरा एस्टर का निर्माण करते हैं। नेक्स्ट वन अम्ल एस्टर व एल्किन डाइऑल, अणुसूत्र वही रहेगा C three H six O two, लेकिन प्रोपेन डाइऑल भी C H two double bond C O H dash C H two O H also known as the example.
असंतृप्त व चक्रीय यौगिक, एल्कीन, एल्काइन, डाइन इत्यादि चक्रीय यौगिकों के साथ भी समवयता प्रदर्शित करते हैं। Means alkene, alkyne and dienes and cyclic compounds also shows the functional isomerism. इनमें द्विबंध, द्विबंध व त्रिबंध का अंतर होता है। The difference between these compound having the double bond and triple bond, जो कि इनके अभिलाक्षणिक गुणों के लिए उत्तरदायी होता है, which shows the characteristics of these compounds. अतः इस समवयता को भी क्रियात्मक समूह समवयता की श्रेणी में ही रखा गया। So these compounds are also belongs to the functional isomerism, जैसा कि एल्कीन व साइक्लो एल्कीन। अणुसूत्र सी थ्री एच सिक्स है, जिसमें propene C H three C H double bond C H two और साइक्लोप्रोपीन यानी C H two double bond C H C H two C H two यानी साइक्लोप्रोपीन और propene are the example of this one. Next is alkyne, diene व साइक्लोएल्कीन। अणुसूत्र दें सी फोर एच सिक्स, इसमें पहले में वन पोजीशन पे, दूसरे पे टू पोजीशन पे, this is one and one two butadiene. Second one is one two और one three butadiene, this is one two and this one is one three butadiene. Next one is cyclobutene, this is the example of cyclobutene अथवा methyl cyclopropene. These are the example of these alkyne, diene and cycloalkene are also known as the functional isomerism. इनके अंतरित साइनाइड, आइसोसाइनाइड यानी C N N triple bond C, nitro व नाइट्राइट वह तीनों प्रकार के अमीन यानी primary, secondary and tertiary amines also known as the functional isomerism. Next one is metamerism यानी मध्यावयवता। वस्तुतः ये एक विशेष प्रकार की स्थिति समवयता ही होती है। ऐसे क्रियात्मक समूह जिनमें कम से कम दो मुक्त संयोजकताएं दो भिन्न भिन्न एल्काइल समूह से जुड़ी हुई हों, इस प्रकार की समवयता प्रदर्शित करें।